Hello friends, welcome to Constance Mind. मैं हूं दीपक। आज हम इस वीडियो में टीचिंग पोजीशंस को, जॉब नोटिफिकेशंस को डिस्कस करेंगे। इसमें assistant professor, professor, associate professor तथा गेस्ट फैकल्टी की भी यहाँ पर नोटिफिकेशन आई हुई हैं, जिसमें Delhi university, central university of Jharkhand and SMVDU state university है श्री माता वैष्णो देवी। तो इन तीनों के नोटिफिकेशन दिखाते हैं और लास्ट डेट और मैक्सिमम जगह सब वॉक इन इंटरव्यू ही है, यानी कि एग्ज़ाम तो होना नहीं है आपका। और दिल्ली में जो नोटिफिकेशन आया वो सब वॉक इन इंटरव्यू है, उसमें एप्लीकेशन भी नहीं करना है। तो देख लीजिए एक बार, इसमें नेट प्लस पीजी योग्यता है Assistant Professor के लिए, या यहाँ पर जो गेस्ट फैकल्टी वगैरह हैं। और डीयू में तो कॉलेजों का नोटिफिकेशन आया हुआ है, तो उसमें आवेदन कर सकते हैं। ब्रीफ नोटिफिकेशन आपको देंगे, ज़्यादा समय आपका नहीं लेंगे, ठीक है। तो सबसे पहले श्री माता वैष्णो देवी यूनिवर्सिटी, इसका ये साइट का लिंक हम डिस्क्रिप्शन में डाल दे रहे हैं, यहीं पर आप आइएगा। यहाँ पर आप देख रहे हैं एडवर्टाइजमेंट फॉर फैकल्टी रिक्रूटमेंट, ठीक है। तो इसमें आप देखोगे click here to apply now का ऑप्शन दिख रहा है, हेल्प डेस्क मेल है, तो यही नोटिफिकेशन आपको दिखाते हैं और यहीं से आप अप्लाई कीजिएगा। तो फ्रेंड्स ये है इसका फैकल्टी रिक्रूटमेंट, इसमें Assistant Professor और प्रोफेसर, एसोसिएट प्रोफेसर सब हैं, ठीक है। इसमें वेरियस स्कूल से ये नोटिफिकेशन आया हुआ है। तो इसमें जो रिक्रूटमेंट है वो various teaching position under direct recruitment from the eligible well qualified and experienced candidate, ठीक है। तो डायरेक्ट रिक्रूटमेंट है ये। अब इसमें सीटों की पोजीशन देखिए तो सिविल इंजीनियरिंग में आप देखेंगे तो इतनी सीटें हैं assistant professor, associate and professor हैं। तो इसे आप इसी तरह देख सकते हैं, electrical engineering, computer science and engineering, mechanical engineering से है, लैंग्वेज एंड लिटरेचर से यानी इंग्लिश में, और इंग्लिश लैंग्वेज एंड लिटरेचर का है, इकोनॉमिक्स, फिजिक्स से, architecture and landscape design, mathematics, energy management, business, biotechnology, electronics and communication engineering, philosophy and culture. Total 79 seat हैं और ये सारे Assistant Professor के ही नहीं है, इसमें एसोसिएट प्रोफेसर, प्रोफेसर तथा Assistant Professor तीनों पोस्ट के लिए वैकेंसीज हैं, बट आप इसे देख के करेंगे, ठीक है। प्रोफेसर का जो सैलरी लेवल है वो लेवल 14 है, एसोसिएट प्रोफेसर 13 है, असिस्टेंट प्रोफेसर लेवल 10, ठीक है। और यहाँ पर जैसे कि हम प्रोफेसर की बात करेंगे तो पीएचडी और एक्सपीरियंस ज़रूरी है, और प्रोफेसर में 10 ईयर का एक्सपीरियंस लगभग लगता है। और जब आप इसमें एसोसिएट प्रोफेसर की बात करेंगे तो एसोसिएट प्रोफेसर में आपका वही पीएचडी लगेगा, लेकिन जो एक्सपीरियंस है वो सेवन टू एट ईयर या फाइव ईयर तक होता है। कहीं कहीं मिनिमम एट ईयर मांगते हैं, कहीं कहीं थ्री ईयर मांगते हैं, मतलब मिनिमम थ्री ईयर और मैक्सिमम एट ईयर का ये एसोसिएट के लिए। तो एक्सपीरियंस से इससे डिफाइन हो गया। अब अगर हम बात करें Assistant Professor की, तो Assistant Professor की जितनी पोस्ट हैं उसमें आपका मास्टर होना चाहिए 55% मार्क्स से, और साथ में आपका गेट या नेट या जो भी मतलब कि लेक्चररशिप आप क्वालिफाई किए हों, आपके पास लेक्चररशिप का सर्टिफिकेट होना चाहिए, ठीक है। तो ये लोग अप्लाई कर सकते हैं।
तो ये तो हो गया पूरा डिटेल्स जो हमने आपको शॉर्ट फॉर्म में बता दिया, और आप लोग जानते भी हैं, आप इसे अपने अकॉर्डिंग देख सकते हो खुद यहाँ पर आके। इंपॉर्टेंट डेट देख लीजिए, पंद्रह नौ से स्टार्टिंग हुई है, पाँच अक्टूबर दो हज़ार तेईस लास्ट डेट है अप्लाई करने का, ऑनलाइन एप्लीकेशन है। एंड लास्ट डेट फॉर आपको receipt of print out download application along with enclosure, तो जो रिसिप्ट डाउनलोड करने की लास्ट डेट है सोलह अक्टूबर है। तो ये पूरा जनरल टर्म्स एंड कंडीशन आप इसे पढ़ के आप अप्लाई कर सकते हैं वहीं से वेबसाइट से। वेबसाइट का लिंक हम डिस्क्रिप्शन में दे दे रहे हैं, ठीक है। ये जम्मू एंड कश्मीर की एक स्टेट गवर्नमेंट यूनिवर्सिटी है जिससे ये नोटिफिकेशन आया हुआ है, आप इसे अच्छे से देख लीजिएगा, डायरेक्ट रिक्रूटमेंट है। तो ये है दूसरी university, central university of Jharkhand. इसमें कैरियर पोजीशन ये है, इसका भी हम लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दे रहे हैं वेबसाइट का। आप यहाँ पर आओगे तो यहाँ पर जो आप देखोगे थर्ड एडवर्टाइजमेंट है, ये है थर्ड एडवर्टाइजमेंट। और जो सेकंड वाला है वो तो नॉन टीचिंग के लिए है, non teaching and other academic post. तो हम थर्ड की बात करेंगे टीचिंग पोजीशंस की। ये वॉक इन इंटरव्यू बेस पे है फॉर Assistant Professor टेम्परेरी, ठीक है। एटीन सितंबर की नोटिस है। एप्लीकेशन फॉर्म का फॉर्मेट दिया गया है। बाईस सितंबर को इसमें कुछ करेक्शन की नोटिस भी थी जो अपडेट हुआ हो, हम इसको आपको दिखाते हैं। तो दोस्तों ये है सेंट्रल यूनिवर्सिटी ऑफ झारखंड का अठारह सितंबर का ये नोटिस। इसमें तीन ही डिपार्टमेंट है, computer science and engineering, geology, statistics, और टोटल पोस्ट पाँच हैं, ठीक है। और वॉक इन इंटरव्यू है, यानी कि आपको डायरेक्ट इंटरव्यू के लिए जाना है, रजिस्ट्रेशन आपको करना है, ठीक है। रजिस्ट्रेशन की भी हम आपको बता रहे हैं। इनमें इंटरव्यू की डेट चार, पाँच और छः अक्टूबर है। ये पाँच अक्टूबर वाला जियोलॉजी का शायद उनतीस सितंबर हो गया है चेंज करके, तो आप देख लीजिएगा इसे। वो आपको यहाँ पर एलिजिबिलिटी कंडीशंस भी जो है वो दी गई हैं। ये पोस्ट किसके लिए है? ये Assistant Professor टेम्परेरी बेस पर है, ठीक है। ये आप Assistant Professor के लिए करेंगे। इसमें फिफ्टी फाइव थाउजेंड आपकी सैलरी रहेगी, ठीक है। और इसमें आप सब कुछ पढ़ लीजिएगा डिटेल्स जो है, ठीक है। और इसमें रजिस्ट्रेशन कैसे होगा, तो रजिस्ट्रेशन इंपॉर्टेंट नोट में ये लिखा गया है कि the candidate desire to attend the walk in interview has to register online in the link mentioned below, link for registration, ठीक है। तो ये लिंक फॉर रजिस्ट्रेशन जो है इस पर आपको ये देखिए यहाँ पर भी लिंक ऑफ रजिस्ट्रेशन दिया गया है, ये दोनों सेम लिंक है, ऊपर जो दिखा वो भी यही है। तो इसमें दो अक्टूबर तक आपको रजिस्ट्रेशन करने का मौका दिया जा रहा है, ठीक है। तो आप रजिस्टर अपने आप को कर लीजिएगा अगर आपको वॉक इन इंटरव्यू में शामिल होना है तो, ठीक है। तो ये सेंट्रल यूनिवर्सिटी ऑफ झारखंड का हो गया। अब डी यू पर चलते हैं। तो दोस्तों डी यू में जो है वो हमेशा आपको नोटिफिकेशन मिलते रहते हैं, एडवर्टाइजमेंट गेस्ट फैकल्टी के, लेक्चर Assistant Professor के वगैरह वगैरह। तो आपको यहाँ पर एडवर्टाइजमेंट हम कॉलेज का दिखाने जा रहे हैं, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में हम दे देंगे। इसमें आप देखोगे ऊपर से ही advertisement for the post of assistant professor guest basis in the department of computer science, और ये Shaheed Rajguru college of applied science for human है, ठीक है। ये भी सितंबर बाईस की है। तो ये सब बहुत जल्दी चार पाँच दिन का समय देकर ये आपका इंटरव्यू भी ले लेते हैं, तो आपको ये हमेशा देखते रहना चाहिए। और तीसरा है advertisement for appointing of assistant professor guest faculties in the department of history Shyama Prasad Mukherjee college, and notice and application form 2023 in department of philosophy for the appointment of guest faculty Kirori Mal college. उसके बाद advertisement for teaching post in department of journalism Kalindi college, and फिर यहाँ पर ये वाला तो नहीं है, ये नोटिस आई हुई है, ये भी शायद नहीं है, और ये है walk in interview for the post of assistant guest faculty in various department Aditi Mahavidyalaya, ठीक है। तो ये ये वाला हो गया। तो ये सारे नोटिफिकेशन आपको डाउनलोड करके देख लेने हैं और आपको पता चल जाएगा किस तरह से आपको करना है, ठीक है। हम आपको एक एक नोटिफिकेशन दिखाएंगे तो वीडियो लॉन्ग हो जाएगी। इस सबको हम एक एक करके जो रहेगा उसको हम टेलीग्राम पर भेज दे रहे हैं, ठीक है। दिल्ली यूनिवर्सिटी की जो ये वॉक इन इंटरव्यू हैं, वो जितने वॉक इन इंटरव्यू हैं उसमें एक जो मेन बात होती है वो कि जब वो दिल्ली यूनिवर्सिटी के कॉलेज हैं तो उसमें एक नोट पॉइंट लिखा होता है कि कि यहाँ पर जो भी अप्लाई करेगा वो डीयू के एडहॉक पैनल, जो एडहॉक पैनल की लिस्ट है एडहॉक वालों की, उसमें उनका नाम लिस्टेड होना चाहिए, ठीक है। तो ये डीयू का वॉक इन इंटरव्यू का मैंने बताया, ठीक है। लेकिन जो इसमें एडवर्टाइजमेंट आए हुए हैं उसमें जितने एडवर्टाइजमेंट की नोटिस है इसमें आप कर सकते हो, ठीक है। वॉक इन इंटरव्यू का अलग सीन है, बट जितने एडवर्टाइजमेंट हैं वो आप चेक कर सकते हैं और चेक करके कर सकते हैं, ठीक है। तो thank you so much for watching. अगर इसमें कुछ मिस इन्फॉर्मेशन आपको लगी हो तो उसके लिए हम क्षमा चाहते हैं। आप हमें कमेंट सेक्शन में बताएंगे तो हम क्लियर करने का प्रयास ज़रूर करेंगे।